हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए आज अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। एक्सरसाइज 5.3 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट। हमें ये सीरीज गिवन है बच्चा अप टू हंड्रेड टर्म्स। हमने हमने इन हंड्रेड टर्म्स का सम फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब हम पहले हमारे पास फॉर्मूला लिख लेंगे। फॉर्मूला क्या होता है बच्चा? S of N N is equal to N by में two two A plus N minus one into में डी, ठीक है। ये हमारे पास क्या होता है? फॉर्मूला। अब हम फर्स्ट टर्म निकालते हैं। फर्स्ट टर्म को हम किसे डिनोट करते हैं बच्चा? ए से। ए की वैल्यू हमारे पास क्या गिवन है? ज़ीरो पॉइंट सिक्स। तो ए की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी बच्चा? ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं बच्चा? सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? कॉमन डिफरेंस। अब यहाँ पे सेकंड टर्म क्या बच्चा? वन पॉइंट सेवन, तो one point seven minus first term. First term क्या बच्चा? Zero point six, zero point six. तो इसको माइनस करेंगे वन पॉइंट सेवन में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा? वन पॉइंट वन। तो कॉमन डिफरेंस हमारे पास क्या आ जाएगा बच्चा? वन पॉइंट वन। एक बार दोबारा देखिए, फर्स्ट टर्म हम हम किसे डिनोट करते हैं? ए से। ए की वैल्यू क्या गिवन है? ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब हम कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं? सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करके। सेकंड टर्म क्या है? One point seven minus first term zero point six. इनको माइनस करेंगे तो कॉमन डिफरेंस क्या आ जाएगा? वन पॉइंट वन, ठीक है। और एन की वैल्यू हमें क्या गिवन है क्वेश्चन में? हमने कितनी टर्म्स का सम निकालना है? हंड्रेड टर्म्स का सम निकालना है। तो एन की वैल्यू हमारे पास क्या बच्चा? हंड्रेड, ठीक है। अब फॉर्मूला लगा देंगे ये वाला सेम, एस एन, एन क्या बच्चा? Hundred is equal to N, N क्या है? हंड्रेड डिवाइडेड बाय में टू, ब्रैकेट टू इंटू में ए, ए की वैल्यू क्या बच्चा? ज़ीरो पॉइंट सिक्स इंटू में multiply zero point six plus N minus one, N की वैल्यू क्या? Hundred, hundred minus one, hundred minus one into में डी, डी की वैल्यू क्या बच्चा? One point one, hundred divided by में टू, टू इंटू में zero point six, one point two plus hundred minus one क्या हो जाएगा बच्चा? Ninety nine, ninety nine into में वन पॉइंट वन, ठीक है। अब ये इसको कैंसिल कर देंगे, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, फिफ्टी पे चला जाएगा ये, तो यहाँ पे फिफ्टी।
One point two plus ninety nine into में वन पॉइंट वन करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चा? One zero eight point nine. इन दोनों की मल्टीप्लाई करके क्या आएगा? One zero eight point nine. Fifty. अब one point two plus one zero eight point nine को ऐड करेंगे हम बच्चा तो हमारे पास क्या आ जाएगा? One one zero point one. ठीक है, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए मल्टीप्लाई देखिए कैसे करेंगे, ये क्या है? वन वन ज़ीरो वन। अब बच्चा ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे टेन आ जाएगा, इंटू में क्या बच्चा? फिफ्टी। एक ज़ीरो से ये वाली ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी। अब यहाँ पे वन वन ज़ीरो वन इंटू में फाइव, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चा? फाइव फाइव ज़ीरो फाइव। ये हमारे पास क्या हो जाएगा बच्चा? आंसर। तो सम ऑफ हंड्रेड टर्म्स हमारे पास क्या आ जाएगा? फाइव फाइव ज़ीरो फाइव। ठीक है बच्चा, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you बच्चा।